हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या Funded Next भी स्कैम निकलेगा like my forex fund, and हम बात करेंगे कि जो Funded Next के हमारे जो गिव अवे के विनर है वो कौन कौन है। तो गाइस जो गिव अवे के विनर है ये इस वीडियो के बीच बीच में उनका मैं नाम लूँगा, तो आप प्लीज़ पूरा वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिएगा। एंड अगर आप जीतते हैं तो मुझे मेरे Instagram at the rate night trade dot in पर कॉन्टैक्ट कीजिए विद प्रूफ, वहाँ से मैं वेरीफाई करूँगा, देन मैं आपको अकाउंट जो आपका है वो रिलीज़ कर दूँगा। तो गाइस अब फटाफट से आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है वो बता देता हूँ कि क्या Funded Next जो है वो स्कैम है, ठीक है, इसके ऊपर हम बात करेंगे, या simulated trading, virtual trading, prop firm trading कैसे काम करती है, रियल फंडेड ट्रेडिंग फर्म कौन कौन से हैं, लोकेशन बेस्ड जो फर्म आजकल चल रहा है कि यूके का जो ट्रेडिंग वो है वो मत लो, कनाडा वाले मत लो, बाकी सब दुबई वाले वो ले लो, वो सब सारी चीज़। न्यू प्रॉप फर्म पर वर्सेस ओल्ड प्रॉप फर्म में क्या जो है, ठीक है, own broker trading versus regulated forex, मतलब वो वाले ब्रोकर जो खुद की ट्रेडिंग फर्म रखते हैं, मतलब ब्रोकरेज रखते हैं या जो दूसरों का लेते हैं, उन सारी चीज़ें, और गिव अवे का विनर। तो ये पूरा आज का वीडियो में कॉन्टेक्स्ट रहने वाला है। सबसे पहले गाइस बात करते हैं कि मैंने ऐसा क्यों लिखा है कि Funded Next scam है। तो गाइस वेरी रिसेंट में एक मेल आया था मेरे पास भी एक बंदे का, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, जिसमें कुछ उनका अकाउंट के साथ कुछ मैनिपुलेशन हुआ था, लाइक ऑटोमेटिक ट्रेड्स ओपन हुए एंड क्लोज हो गया। तो उस बंदे ने फिर कंप्लेन किया एंड उसके बाद थोड़ा सा Funded Next की तरफ से मिस्टेक हुआ है, वो जो उनको आंसर मिला उस बंदे को कस्टमर सपोर्ट की तरफ से वो लेजिट आंसर नहीं था। फिर अगेन थोड़ा सा बवाल मिचा, तो ऐसा कुछ सिनेरियो था। तो गाइज अगर मैं ऐसे सर्च करूँ तो अगर मैं किसी भी वेबसाइट पे जाऊँ, या वो द Funded Trader हो, या वो स्किल Funded Trader हो, या वो ट्रू फॉरेक्स फंड हो, या वो Funded Next हो, मैं जस्ट नाम के आगे अगर स्कैम डालूँ ना तो will get lot of videos जिसमें कुछ ना कुछ मिस्टेक्स वो बताया रहता है। इसका ये मतलब नहीं कि वो स्कैम हो जाता है। एज अ ट्रेडर आपका काम है जल्द से जल्द उस चैलेंजेस को पास करना एंड वहाँ से अपना जो आपने इन्वेस्टेड अमाउंट है वो निकालना है, यानी उससे कोशिश करना आपको जितना जल्दी हो सके पे आउट मिल सके। तो गाइस टोटल मैंने पाँच ये विनर निकाले हैं, उनका मैंने स्क्रीनशॉट ले रखा है, अपने ड्राइव में डाल रखा है। तो गाइस सबसे पहले जो विनर है वो है Amandeep Singh. Hi brother, I know that you do not make videos for paid promotions, but whatever you make is real. You are very real and simple with people. Interesting thing that I met you in office. ये बंदा मेरे से मिलने के लिए आया भी था नोएडा में, एंड धीरज नितिन और ये मान के चलो। और गाइस जो इन्होंने बात बोली प्रमोशंस के लिए, तो देखो मेरे पास ऐसे ये जितनी भी कंपनी प्रमोट करती है ना, तो ये they offer money and this give away, मतलब ये भी ऑफर करते हैं। तो मैं मनी एक तरीके से नहीं लेता, बट मैं सोचता हूँ कि कम्युनिटी को गिव अवे दे दूँ, सो that जो पैसा मेरे को मिलने वाला था आपके इन सब चीज़ों में चला जाए या, या अदर चीज़ें से हो जाए, ठीक है। तो आपको मिल गया भाई एक अकाउंट। तो गाइस फटाफट से अपने टॉपिक पे वापस आते हैं, देखते हैं कि क्या है पूरा सिमुलेटेड ट्रेडिंग जो है, रियल फंड्स ट्रेडिंग क्या है। जैसे अभी रिसेंट में गाइस माई फॉरेक्स फंड के साथ जो यूएसए का जो है रेगुलेटर, ठीक है, और कनाडा के जो रेगुलेटर हैं, जो एजेंसीज हैं, उन्होंने उनको बैन कर दिया।
ठीक है। तो अब इसको देखते हुए जो अदर फर्म्स है, यानी अदर फर्म जो इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, मतलब जिन जिन चीज़ों के लिए इन पे चार्जेस लगा, जैसे कि रियल फंड पे ट्रेडिंग ना करवाना, ठीक है, ब्रोकरेज पे मैनिपुलेशन करना, ब्रोकरेज मतलब फेक फेक स्लिपेज लगाना, तो अदर कंपनीज, अदर जितने भी प्रॉप फर्म, उन्होंने क्या किया कि इस चीज़ों को जिसकी वजह से इन दोनों कंट्रीज ने इनके ऊपर रेगुलेशन लगाया और बंद किया, वो सारी चीज़ें ऑलरेडी ये लोग अब अपने वेबसाइट पे डाल रहे हैं। अगर मैं मान के चलो सिंपली अगर मैं सफारी ओपन करूँ और देखूँ तो देख सकते हो आप, जैसे कि मैं द फंडेड ट्रेडर को यूज़ करता हूँ ज़्यादा, तो अगर आप उनके भी वेबसाइट पे जाते हो तो यहाँ पे पहले ऐसा नहीं लिखा जाता था, अब ये नया टर्म यूज़ हो गया सिमुलेटेड ट्रेडिंग पीरियड, ठीक है, सिमुलेटेड या वर्चुअल प्रॉफिट टारगेट। पहले सिर्फ प्रॉफिट टारगेट था, अब ये लोग इस तरीके से सतर्क हो गए कि गलती से भी इनके ऊपर गाज ना गिर जाए, ठीक है। तो एक तो ये, दूसरा अगर स्किल फंडेड ट्रेडर पे जाओ तो उनके पे भी लिखा हुआ है, आराम से आप देख सकते हैं सिमुलेटेड ट्रेडिंग और ये सब चीज़ें। तो गाइस देखो, अब ये जो फंडेड कंपनी का जो सिस्टम वो काम करता है दो तरीके से काम करता है, मतलब एक तरफ वो कंपनी जो एक्चुअली में रियल फंड्स प्रोवाइड करती है और एक वो कंपनी जो सिमुलेटेड ट्रेडिंग कराती है। मतलब आपके पास थ्रू आउट द टाइम एक अकाउंट होता है, बस उस अकाउंट पे जो प्रॉफिट जनरेट करते हो वो आपको पे आउट मिलता है। दूसरा है ये जुनेद, इनको मैंने Instagram पे मेरी काफ़ी समय से बात हो रही है इनसे, मतलब इनको मैंने देखा है। I am not gonna butter you up things but I must tell you something that you are the reason why I am still in trading, because middle class लोग बट अपने तो देख ही लेते हैं, बट कीप गोइंग, समझ रहे हो ना। तो ये ये एक्चुअली में मेरे सब्सक्राइब मतलब सब्सक्राइबर भी और Instagram पे मेरे से बात करते हैं। तो देखो एज अ ट्रेडर मेरा काम ये नहीं है कि वो पैसा रियल है या सिमुलेटेड है, मेरा एज अ मेन कंसर्न क्या होना चाहिए कि जो प्रॉफिट मैं जनरेट करूँ उसका मेरे को जो भी 80% या 90% जो भी मैं हूँ जिस रेशियो में, मुझे वो पे आउट मिलना चाहिए, ठीक है। क्योंकि पूरा प्रॉप फर्म इंडस्ट्री का जो बेसिक कॉन्सेप्ट ही काम करता है कि हम लूज करेंगे तो दे विल विन. अगर वो इस तरीके से भी इस मॉडल पे काम करेंगे ना तो एट द एंड ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर सकते, आई थिंक, जो मेरे हिसाब से। बट ऐसा नहीं कि इस पर सर्वाइवल मुश्किल है, बट मोस्टली जो प्रॉप फर्म है गाइस, मोस्टली वो इसी मॉडल पे काम करती है, सिमुलेटेड पे। यानी आप पहले तो डेमो में ट्रेड कर रहे होते हो, बट वो आप लाइफ टाइम डेमो पे ही ट्रेड कर कर रहे होते हो, बट आपका वो कंसर्न नहीं होना चाहिए। आपका कंसर्न होना चाहिए कि यू मेड द प्रॉफिट, आपको विड्रॉल मिला गुड टू गो। अब वो विड्रॉल यहाँ से आया यहाँ से आया, क्या मतलब है आप। एंड उसके बाद हम गाइस बात करेंगे लोकेशन बेस्ड। जैसे अभी रिसेंट में क्या हुआ है कि जैसे ये कंट्री की, जैसे यूएसए वाली और कनाडा वाली जब से सीन हुआ है तो बहुत सारे जो प्रॉप फर्म है वो जो यूएस बेस्ड प्रॉप फर्म है उन पर थोड़ा सा जो सेल्स है उनका ड्रॉप हुआ है। उससे क्यों? क्योंकि सबको लगता है कि यूएसए का जो रेगुलेशन है थोड़े से वैसे टाइट है, कनाडा का जो रेगुलेशन है थोड़े से टाइट है, तो सब लोग क्या है दुबई बेस्ड दुबई बेस्ड कर रहे हैं। इनफैक्ट मैंने वीडियो बनाया, बट एक लॉजिकली ये है कि जो जिस जिस मिस्टेक्स की वजह से इन इन कंपनी को यानी ये माई फॉरेक्स फंड्स को पकड़ा गया था, वो वो कम, जो मिस्टेक्स है ये कंपनी नहीं कर रहे, जो द फंडेड ट्रेडर है या स्किल फंडेड ट्रेडर है या Funded Next बोल सकते हो आप, तो वो सारी जो मिस्टेक्स है वो अवॉइड कर रहे हैं।
ठीक है। बट मैं स्टिल आपको कहूँगा कि आपको सतर्क रह के करना है, क्योंकि ये सब जो कंपनी है ना लोकेशन बेस्ड यूएसए वाली, मोस्टली कंपनी तो यूएसए से ही है गाइस। तो ये क्या है, ये अपना जो सिस्टम है ऑफशोर कर देती है, यानी किसी और देश में अपना सिस्टम चलाती है, यहाँ पे इनको रेगुलेशंस का। और खासकर जब एक के ऊपर गाज गिर जाता है ना, तो जो दूसरे बंदे होते हैं ना वही फूक फूक के पीते हैं, हमारे कहावत है हिंदी में कि समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो वो सीन हो गया। अब इतनी बड़ी कंपनी है, उनको पता है ये सब रेगुलेशंस आने वाला है, क्योंकि अभी तक इस इंडस्ट्री में कोई रेगुलेशन नहीं आया था, थोड़ा बहुत रेगुलेशन पे चल रहा था। क्योंकि अब ये इंडस्ट्री ग्रो हो रही है तो ऑब्वियसली जब ग्रो होता है कोई चीज़ तो रेगुलेटर्स का भी नज़र पड़ता है, भाई ऐसा कुछ चल रहा है तो उस पर रेगुलेशंस लेके आते हैं। अब एक के ऊपर एमएफएफ के ऊपर एग्जाम्पल सेट कर दिया इन्होंने, ठीक है। तो बाकी जितने प्रॉप फर्म्स है, जैसे कि ट्रू फॉरेक्स फंड हो गया, फाइव परसेंटर्स हो गया, Funded Next हो गया, द फंडेड ट्रेडर प्रोग्राम हो गया, या स्किल फंडेड ट्रेडर हो गया, स्मार्ट प्रॉप ट्रेडर हो गया, द फंडिंग प्लस हो गया, मतलब बहुत सारे जितने भी कंपनी है, इन सब ने क्या किया, इन सबने अपने प्रॉपर वेबसाइट पे मेंशन कर दिया कि हम सिमुलेटेड ट्रेडिंग कराते हैं या हम एक्चुअली में अकाउंट देके ट्रेडिंग कराते हैं, ठीक है। बट एज अ ट्रेडर आपको क्या होना चाहिए कि just clear the account and take your first withdrawal and जैसे आर ओ आ जाए फिर आप ले सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद हम बात करते हैं, अभी मार्केट में बहुत सारे क्या नए प्रॉप फर्म आ गए, नए prop firm versus old prop firm. अब नए प्रॉप फर्म ओल्ड में क्या है, नए के साथ क्या दिक्कत है, नए के साथ ये कि ये इस तरीके से ये लोग टारगेट्स रखते हैं, बहुत लोग लाइक पाँच पाँच परसेंट छः छः परसेंट टारगेट रखते हैं, उसके बाद प्रॉफिट स्प्लिट 95% और बाई करने जाओगे तो आपको 150% आपको रिफंड भी मिलेगा, मतलब ऐसे रूल्स जो बिल्कुल आपके फेवर में, समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। और एज कंपेरेटिवली चीपर भी है, जैसे जो पुराने फॉर्म है, अगर वो हंड्रेड डॉलर का अकाउंट मान के चलो पाँच सौ छः सौ कोस्ट करा तो इनका तीन सौ पचास में कोस्ट करेगा या चार सौ तक कोस्ट करेगा। ये जो नए प्रॉप फर्म्स आ रहे हैं, तो ये कंपटीशन बढ़ रहा है, मार्केट बढ़ रही है। बट इतना भी मत नए नए जो प्रॉप फर्म्स है उनके पीछे पड़ जाना कि जो आपका पैसा ही है वही कंपनी लेके भाग जाए। अगर मान के चलो कोई कंपनी आती है कहती है कि आप इंस्टेंट फंडिंग लो और हमसे जो भी आप पैसा बनाओगे, मान चलो आपने पाँच सौ डॉलर का अकाउंट दिया बट वो आपको दे रही है हज़ार डॉलर गंवाने का, हज़ार डॉलर गंवाने का, तो क्या आप इस फर्म पे ट्रस्ट करना चाहोगे? नहीं ना, वो आपका बेवकूफ़ बनाने आएंगे। तो ऐसे नए प्रॉप फर्म पे भी नहीं जाना आपको, जो पुराने या काफ़ी टाइम से चल रहे हैं, जैसे एम एफ एफ भी काफ़ी पुराना था ऑल दो, बट वो वॉल्यूशन कर रहे थे तो उनको ले गए कम मतलब रेगुलेशन वाले। बट जैसे एफ टी एम हो गया, खैर एफ टी एम हो तो इंडिया में सर्विस नहीं देता, जो पुराने हैं या नए वो हैं, या तो उनकी स्ट्रॉन्ग टीम है, या तो वो खुद की जैसे स्किल फंडेड ट्रेडर का, गाइस इनके जो फाउंडर्स हैं ना ये अपने आप में बहुत बड़े ट्रेडर हैं, जैसे कि फलादीन भोटिया, ठीक है, या इकबाल कुछ करके, उमर एगी है, उसके बाद जेड कैप है जो इनका पूरा मतलब जो सर्कल है, जिस तरीके से इनका सर्कल है, तो गाइस ये ऑलरेडी एक मतलब अच्छे खासे लेवल पे ये सारे बढ़िया ट्रेडर हैं, ट्रेडर्स के द्वारा ही ये प्रॉफर्म बनाए गए, ठीक है। तो आप मुझे इसलिए पसंद आती है कि ट्रेडर्स के लिए और ट्रेडर के द्वारा बनाएंगे, इसलिए मेरे को अच्छा लगता है skill funded trader and the funded trader, ठीक है। एंड रवि सर, ये मतलब वो हैं, मतलब इनका एज काफ़ी ज़्यादा है, ये वो बंदे हैं जो मैं स्टार्टिंग में मतलब जब बिल्कुल जर्नी स्टार्ट करा था आज से दो दो ढाई साल पहले, तब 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 से हम जुड़े हुए हैं, तब से ही मुझे जुड़े हुए हैं। अभी रिसेंट में इन्होंने Instagram ज्वाइन किया है मेरे से कांटेक्ट करने के लिए, तो वहाँ पे इन्होंने सारी चीज़ें लिखा हुआ है। उसके बाद जो एमएफएफ का सीन हुआ था ऑन ब्रोकर या जो रेगुलेटेड ब्रोकर, जैसे अब देखो जो आपको अकाउंट मिलता है वो क्या, जैसे Funded Next के पास भी खुद का ब्रोकरेज है, तो थोड़ा सा एक आप बोल सकते हो कंसर्न है, बट ये इसका ये मतलब नहीं कि वो कंपनी गलत है। जैसे एमएफएफ के पास था ट्रेडर्स ग्लोबल, खुद का ब्रोकरेज हाउस था, वैसे इनके पास भी है growth next and M T four का उनका अलग सा नाम है, उनको याद नहीं आ रहा। अगर अदर आप प्रॉफर्म खरीदोगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा एट कैप का ब्रोकर मिलता है, वहाँ पे आपको आईसी ब्रो आईसी मार्केट्स का मिलता है। तो मतलब जो थोड़े से पॉपुलर ब्रोकर है ना उनका अकाउंट मिलता है, तो वहाँ पे ना मैनिपुलेशन, ये एडिशनल स्लिपेज लगाना, आर्टिफिशियल स्लिपेज लगाना, ये पॉसिबल नहीं है। तो इसकी वजह से भी ये जो प्रॉफर्म्स है जिनमें ऐसे ब्रोकरेज मिलता है, इनमें खुद का ब्रोकरेज फर्म नहीं है, मतलब खुद की ब्रोकरेज नहीं है, खुद के प्रॉप फर्म तो है बट खुद का ब्रोकरेज नहीं है, तो वो थोड़ा सा सेफ हो जाते हैं इस इस बात से भी। तो गाइज मैं ये नहीं कहता कि आप कौन सा लो, बट मेरे नज़र में आपको वो होना चाहिए कि आपको पे आउट मिलना चाहिए और जल्द से जल्द आप पे आउट ले लो। तो ऐसे फर्म में जाओ जो सब चीज़ बता के आपसे ट्रेड करा रही है, अगर ट्रेड करा रही है सिमुलेटेड पे भी तो आपको पता है कि सिमुलेटेड पे ट्रेड कर रहे हो आप, जल्द से जल्द पे आउट लो और अपना अकाउंट लो। डे ट्रेडर फोर वन थ्री, भाई आपने पहले गिव अवे उन्हें दे दिया जो आपको पहले से फॉलो करते थे, मुझे रिसेंटली आपका चैनल मिला है तो मुझे गिव अवे नहीं मिलेगा क्या? काफ़ी टाइम फोरेक्स के बारे में सर्च कर की यूट्यूब, तब आपका जाकर चैनल मिला। Love you from UP, may to achieve higher success in your upcoming years. Love from Noida too bro, I am also from UP. तो भाई देख लो, मैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसी को देता हूँ जो मुझे पहले फॉलो करता है। ये कमेंट मुझे आपका अच्छा लगा तो इसलिए मैं आपको दे दे रहा हूँ गाइस, क्योंकि अगर ये इंडस्ट्री सबको रियल पैसा देने लगी ना, क्योंकि 99 पॉइंट समथिंग परसेंट जो लोग हैं ना वो फेल करते हैं चैलेंजेस, सिर्फ एक दो परसेंट ही लोग पास करते हैं। तो आप ये देख लो, अगर वो सबको सच में पैसा देने लगे ना तो कंपनी बचेगी नहीं, मॉडल ही ख़राब हो जाएगा। तो ये तो ऑलरेडी बना ही हुआ है इस बेस पे कि भाई आप मोस्ट जो तो पीपल लूज़ करते हैं, जो बनाते हैं उनको उनमें से थोड़ा सा दिया जाता है। It's like कि अगर सौ में से नब्बे लोग आपको पैसा दे रहे हैं, नाइन्टी नाइन लोग पैसा दे रहे हैं और एक बंदा लेके जा रहा है, तो कितना ही ले जाएगा यार, है ना। तो उस तरीके से आप ट्रेड कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें होती हैं गाइस इसमें भी। जब ट्रेडिंग के अंदर जब लाइव अकाउंट आपको मिलता है, अच्छा ट्रेडर होता है तो उसको कैसे बैक करा जाता है, जो बुरा ट्रेडर उसको कैसे बैक करा जाता है। मान चलो कोई ट्रेडर कंसिस्टेंटली प्रॉफिट निकाल रहा है तो उसको एक्चुअली में रियल ट्रेडिंग में शिफ्ट कर दिया जाता है, ताकि वहाँ पे कंपनी वो एक्चुअली में मार्केट से फिर पैसा निकालता है, है ना, कंपनी के जेब से पूल से नहीं जाता है। तो ऐसे बहुत सारे कैटेगरी होती है, वो आपकी जो ट्रेड करते हो ना उसके बाद डिफाइन होता है कि इस बंदे को कहाँ डालना है। जैसे कोई बंदा रेगुलरली ट्रेड कर रहा है एक साल से, तो, तो कंपनी को पता है कि ये प्रॉफिट निकाल रहा है तो इसको रियल फंड दे देंगे। बट वो कोई पास कर लिया और वो एक दिन में उल्टे से ट्रेड ले रहा है just to take the first withdrawal, तो उसको पता है एक प्रॉफिट ले नहीं पाएगा तो उसको उधर रखते हैं। तो गाइस अब जो नेक्स्ट विनर है उनका देख लेते हैं, उनका कमेंट क्या आया था। ये है Muskan Nagar, Muskan Agarwal four zero two. Thanks my brother Tanay recommended me about your channel, it was good and informative video. Guys ये जो तनय है ना, इन्होंने मतलब एक्चुअली में मतलब मेरे वीडियोस को शेयर किया टेलीग्राम्स पे, मेरे को कई सारे कमेंट आए कि माय ब्रदर तने तने रिकमेंडेड एंड ऑल दैट. मतलब मैंने एक्चुअली में देखा दस बारह लोगों ने ज़्यादा ही किया आई थिंक, तो इसलिए मैंने इनका जो है एक अकाउंट इनको दिया। गाइज स्टिल जो लोग नहीं जीत पाए हैं होप नहीं छोड़ना। गाइज अगर आपको अकाउंट पे चाहिए होता है तो आप प्लीज़ अपना एक ट्रैक रिकॉर्ड मेंटेन करो, यानी कि किसी एक अकाउंट में ट्रेड करो, तीन छः महीने का रिकॉर्ड है तो मैं पर्सनली आपको फंड करूँगा, पर्सनली आप मुझे मेल कर सकते हैं। बट ऐसा नहीं कि आपने सेटअप दिखा दिया ट्रेडिंग व्यू पे और वहाँ पे बाय सेल टिप हिट हो गया, वो नहीं। आई वॉन्ट क्लियर एग्जीक्यूशन, जो आपका सेटअप है वही प्रॉपर ट्रेड लगना चाहिए। तीन महीने छः महीने के हिस्ट्री और डेमो अकाउंट पे मेरे को भेजो, मैं बात करता हूँ, फंड वंड का देख लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। तो गाइस जो भी मैंने इन्फॉर्मेशन दिया, फिर भी कोई क्वेरी है तो प्लीज़ मुझे Instagram पे डीएम कर दीजिएगा। एंड जो भी इनके इंपॉर्टेंट लिंक्स है, कौन सा ब्रोकर मैं यूज़ करता हूँ, कौन सा मैं रिकमेंड करता हूँ, सब नीचे लिंक दिया हुआ है। And guys throughout the video आज अगर आपका नाम आया है इस गिव अवे में तो प्लीज़ इस गिव अवे के लिए मुझे क्लेम करना है, मुझे Instagram पर मैसेज करना है, उसके बाद मैं वेरीफाई करूँगा आपका कमेंट एंड देन मैं आपको दे दूंगा। तो गाइज आई होप ये जो वीडियो है आपको अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिए जो भी क्वेश्चन है। जब तक के लिए मस्त रहिए, आबाद रहिए और बोलते रहिए भारत माता की जय।